Hey guys, good morning, good afternoon, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया। मेरी आवाज आ रही है क्या? Just do let me know in the comment section guys. मेरी आवाज प्रॉपरली आ रही है? एक सेकेंड रुक जाओ यार, मेरे को लग रहा है कि मेरी आवाज कट रही है। अरे यार इनका रोज का हो गया ये। बच्चों just give me a second. हाँ मेरे को एक सेकेंड दो बस, मेरा ये हैंग कर गया फिर से आज लैपटॉप। ये क्या आ रहा है भाई, दिख रहा है अभी? Now visible? Yes, now fine, okay. चलिए आइए तो शुरू किया जाए, तो शुरू किया जाए। एक सेकेंड यार, ये क्या हो रहा है? एक मिनट जस्ट बच्चों, मेरे को एक सेकेंड दे दो मेरे को। ओके, पता नहीं क्या हो रहा है, मेरा लैपटॉप हैंग कर गया। ओ my God, एक सेकेंड रुको, मैं इसको ना बंद ही कर देता हूँ एकदम। मैं एक मिनट में वापस से लाइव आ जाऊँ क्या? मेरे को एक मिनट दोगे? मैं एक बार रीस्टार्ट कर लेता हूँ मेरे आईपैड को। ओके, मेरे को ऐसे कुछ मूवमेंट शो नहीं कर रहा है। चले, कोई दिक्कत तो नहीं है, आना चाहिए वैसे। Now audible बच्चों, अभी आवाज आ रही है? स्क्रीन मेरी विजिबल है क्या? एक सेकंड रुको, मैं देख भी लेता हूँ। I just see. अरे चल क्यों नहीं रहा यार? ऑडिबिलिटी क्लियर है एकदम, एकदम स्क्रीन क्लियर दिख रही है? ओके यस, चले देखते हैं क्या होता है। होप फॉर द बेस्ट. नहीं क्लासेस तो होंगी भाई। ओके, अरे नहीं वो क्या, क्या होता है ना यार, मेरा बहुत पुराना लैपटॉप है ना, तो जिसके वजह से कभी-कभी दिक्कतें आ जाती हैं। बट कोई ना, अभी ऐसा नहीं होगा, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, अभी ऐसा नहीं होना चाहिए। Okay, I am hoping for the best guys. ठीक है, चलो जी, सो शुरू किया जाए बिल्कुल, और टाइम पास नहीं करते हैं। लैग नहीं करा है ना? चलिए बढ़िया, आइए जी, let's start our session guys. Okay, हाँ जी, ओके, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
तो मेरे प्यारे बालकों, कल हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था जी? हम्म, कल हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था जी? ओके यस नहीं यार, ओके चलो, कल हम लोगों ने एविडेंसेस फॉर Evolution को कल अपन ने शुरू किया था। कल अपन ने एविडेंसेस फॉर Evolution को कल अपन ने शुरू किया था। यस, जिसके अंदर सर सबसे पहले हम लोगों ने किसके बारे में बात की थी? कल हम लोगों ने सबसे पहले बात की थी मुन्ना किसके बारे में जी? मॉर्फोलॉजिकल और एनाटॉमिकल एविडेंसेस के बारे में। उसके बाद we have started with the biochemical evidences, उसके बाद एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस, और हम लोगों ने बायोजियोग्राफिकल एविडेंसेस कल पढ़ ली थी जी। आज हम लोग को पढ़ना है पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस के बारे में पढ़ना है जी। ठीक है, मैं एक बार पूरा रिवाइज करवा देता हूं। कल हम लोगों ने मुन्ना मॉर्फोलॉजिकल और एनाटॉमिकल एविडेंसेस के अंदर हम लोगों ने पांच चीज के बारे में पढ़ा जी। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा होमोलोगस ऑर्गन के बारे में, फिर हम लोगों ने पढ़ा एनालोगस ऑर्गन के बारे में, then we have studied about the vestigial organ, atavism जिसे अपन रिवर्जन भी कहते हैं, और कनेक्टिंग लिंक के बारे में अपन ने पढ़ा, कनेक्टिंग और मिसिंग लिंक के बारे में जी। चलो, होमोलोगस ऑर्गन क्या होता है मुन्ना? ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर ओरिजिन सेम होना चाहिए, स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए, बट उसके फंक्शंस है ना आपके अलग अलग हैं जी। जैसे फॉर एग्जांपल जो तुम्हारी फोरलिम्ब होती है मैमल्स की, मैमल से बहुत सारे ऑर्गेनिज्म आते हैं, तो मैमल का जो फोरलिम्ब का स्ट्रक्चर होगा ना वो सारे ऑर्गेनिज्म में सेम होगा, बैट में, मैन में, चीता में और वेल में। लेकिन जो इनकी फंक्शंस होंगे ना वो तुम्हारे पास वेरी करेंगी अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जी। ठीक है, अच्छा, अब जो होमोलोगस ऑर्गन है वो कॉमन एंसेस्ट्री शो करता है क्या जी? क्या homologous organ common ancestry show करता है क्या? बच्चों एक सेकंड रुक जाओ यार, मेरे को ना पूरा ब्लर दिख रहा है यार, पता नहीं ऐसा क्यों मेरे को ही दिख रहा है कि, एक मिनट रुको, पूरा लैग हो रहा है यार, मेरे में ना पूरा लैग हो रहा है। Just give me a second बच्चों यार, ये बड़ा गलत होता है ना, अरे वो चलता ही नहीं है। मैं ना दूसरा नेट एक बार स्विच कर रहा हूँ, पूरा ब्लर दिख रहा है मेरे में, मेरे को एक सेकंड दे दो बस बच्चों, just give me a second. मैं ना मेरा वाईफाई स्विच कर लेता हूँ दूसरे पे, सो that की इशू ना आए। ओके चलो, अ, अभी आशा करता हूँ कि दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। तुम बिलीव नहीं करोगे, देखो तुम, मैं, मैं कैसा दिख रहा हूँ, मैं एकदम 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 है ना ब्लर दिख रहा हूँ मैं। ठीक है ठीक है, चलो आ जाओ जी, now fine, okay now fine, चलो आ जाओ जी। उसके बाद हम लोगों ने क्या बात की थी कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इसके अंदर तुमको कॉमन एंसेस्ट्री देखने को मिलता है। किसके अंदर जी मुन्ना? होमोलोगस ऑर्गन के अंदर। अब देखो होमोलोगस ऑर्गन में क्या हो रहा है, स्ट्रक्चर सेम है लेकिन फंक्शन अलग अलग है। इसका मतलब जो ऑर्गेनिज्म है वो डाइवर्ज किए हैं, कन्वर्ज किए होंगे।
जो ऑर्गेनिज्म है इनके स्ट्रक्चर तो सेम है, कॉमन एंसेस्ट्री है, लेकिन अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करने के लिए ये लोगों ने अलग अलग जगह पे डाइवर्ज कर गया है। इसके लिए होमोलोगस ऑर्गन हरदम डाइवर्जेंट Evolution शो करवाते हैं आपका जी, ठीक है। तभी तो मैंने वाक्य लिखा था क्या कि same structure diverge along the different line due to the adaptive needs. Okay, खाने के लिए और कंपटीशन की वजह से लोग अलग अलग जगह पे चले जाते हैं जी। ओके, हम्म, चलो आगे की ओर बढ़ते हैं जी। फिर हम लोगों ने और भी सारे एग्जांपल्स देख लिए थे Munna, fore limb of the mammals, फिर mouth part of the insect, heart and brain of the vertebrates, thorns of the bougainvillea and tendrils of the cucurbita. ये पेपर में आता है कि ये किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। फिर अपन ने फाइलोक्लैड के बारे में पढ़ लिया था और स्टेम्स के बारे में। फिर एनालोगस ऑर्गन में क्या होता है जी मुन्ना, आपके जो ओरिजिन होते हैं वो अलग अलग होते हैं, आपका स्ट्रक्चर भी अलग अलग होगा, लेकिन फंक्शन आपके पास सेम आपको देखने को मिलता है। क्या किसी प्रकार का कॉमन एंसेस्ट्री होगा? बिल्कुल नहीं जी, does not shows any common ancestry, ठीक है। अब देखो, अब इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है जी Munna, wings of the bird and the wings of the insect. अब देखो विंग जो है मुन्ना बर्ड में, वो तुम्हारे पास फोरलिम का मॉडिफिकेशन है क्या, जो कि तुम्हारे पास, और जो विंग होता है तुम्हारे इंसेक्ट में वो तुम्हारा काइटिनस होता है। अब स्ट्रक्चर यहाँ पे सेम है या अलग अलग है? सर यहाँ पे स्ट्रक्चर अलग अलग है लेकिन फंक्शन सेम है मुन्ना। ओके, पापा की परी बनना, ओके फ्लाइंग करना जी। और भी सारे एग्जांपल्स हमने यहाँ पे लिखा हुआ है जी। ओके चलो जी, ठीक है, आ जाओ। और जितने भी तुम्हारे एनालोगस ऑर्गन है उनके स्ट्रक्चर्स अलग अलग है लेकिन फंक्शन सेम है, मतलब क्या वो लोग कन्वर्ज कर रहे हैं डाइवर्ज कर रहे हैं जी। एनालोगस ऑर्गन आपके हरदम कन्वर्जेंट Evolution शो करते हैं जी। फिर कल हम लोगों ने बात किया वेस्टिजियल ऑर्गन के बारे में। वेस्टिजियल ऑर्गन क्या होता है जी मुन्ना, ये वो रूडिमेंट्री स्ट्रक्चर्स है मुन्ना जो कि अभी नॉन फंक्शनल है, लेकिन पहले के समय हमारे एंसेस्टर्स में तुम्हारे पास फंक्शंस फंक्शनल हुआ करती थी जी। उनके एग्जांपल्स भी हमने यहाँ पे लिख लिया था जी मुन्ना, vermiform appendix, nictitating membranes, muscles of ear pinna, canine tooth हो गया, निपल्स इन the mail हो गया, या टेल बोन हो गए, और तुम्हारे बॉडी हेयर्स हो गए। चलो अटाविज्म या रिवर्जन क्या होता है जी मुन्ना, कि कोई भी एंसेस्ट्रल कैरेक्टर ना सडनली रीजनरेट कर जाए। ओके, फॉर एग्जांपल अगर हम देखेंगे तो tail in the newborn babies, अरे रफ नहीं करना था, tail in the newborn babies, फिर फंक्शनल ईयर पिना, ओके, फिर थिक और लॉन्ग बॉडी हेयर्स, ठीक है ना, न्यू ऑर्गेनिज्म के अंदर। तो ये सब किसका एग्जांपल है जी मुन्ना, ये सब तुम्हारे पास एटाविज्म का एग्जांपल है जी। चलो फिर कनेक्टिंग लिंक के बारे में क्या बोलते हैं हम लोग, कि जब एक एनिमल या कोई ऑर्गेनिज्म दो ग्रुप ऑफ एनिमल ऑर्गेनिज्म का या एनिमल का जब कैरेक्टर शो करवाता है उसे अपन कहते हैं कनेक्टिंग लिंक जी। तो हम लोगों ने पेरिपेटस के बारे में पढ़ा, ठीक है, जो कि एनालिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में कनेक्टिंग लिंक है। फिर हम लोगों ने नियोप्लीना के बारे में पढ़ा जो कि कनेक्टिंग लिंक है एनालिडा और मोलुस्का के बीच में। फिर बेलेनोग्लोसस कनेक्टिंग लिंक है तुम्हारा हेमिकोडाटा और कोडेट्स के बीच में होते हैं जी, ठीक है। अब आर्कियोप्टेरिक्स तुम्हारे पास क्या होता है मुन्ना, ये तुम्हारा मिसिंग लिंक है। मिसिंग लिंक का मतलब ये अभी आपको मिलता नहीं है नेचुरल हैबिटेट के अंदर, ये माना जाता है कि ये तुम्हारे पास रेप्टाइल्स और बर्ड का मिसिंग लिंक है जी, ठीक है। हम लोग आज को पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस में पढ़ने वाले हैं आर्कियोप्टेरिक्स को।
फिर जो तुम्हारा प्लेटिपस है वो तुम्हारा कनेक्टिंग लिंक है रेप्टाइल्स और मैमल्स के बीचों बीच जी। ओके ठीक है, हम्म, चलो हाँ कर सकते हो, यस, नीट फाइटर किया भी जाता है जी। अब बायोकेमिकल एविडेंसेस हमें ये बताती है कि जब हम लोग अलग-अलग ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म की जब बायोकेमिस्ट्री को स्टडी करते हैं तो ये देखने को मिलता है कि जो हार्मोन्स उनके अंदर मिलता है वही हार्मोन्स हमारे अंदर भी वही काम कर रहा है जी। इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं हम लोग उन्हीं ऑर्गेनिज्म से इवॉल्व किए होंगे जी। फॉर एग्जाम्पल जैसे एंजाइम है ट्रिप्सिन और से लेकर और अमाइलेज, ये तुमको पॉरीफेरा से लेकर कोडेट्स तक सबके अंदर देखने को मिलता है। अब आपको पता है कि जो थायरॉक्सिन हार्मोन है हमारे ह्यूमंस के अंदर वो बेसल मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करता है, लेकिन यही थायरॉक्सिन जो है ना मुन्ना, जो टैडपोल है, जो फ्रॉग का लार्वा है, उसकी मेटामॉर्फोसिस में हेल्प करेगा जी। अब ब्लड और जो लिम्फ का जो कॉम्पोजिशन आपको वर्टिब्रेट्स में कहीं ना कहीं सिमिलर देखने को मिलता है जी। फिर एबीओ ब्लड ग्रुप जो है हमारे पास, ये मैन और एप्स दोनों में देखने को मिलता है, तभी तो हम लोग कहते हैं कि हमारे एंसेस्टर्स एप्स है जी। फिर जो नाइट्रोजनस वेस्ट है, ओके, देखो जो एडल्ट फ्रॉग है मुन्ना और जो मेरे ह्यूमंस है उनमें नाइट्रोजनस वेस्ट क्या होता है, उसमें यूरिया होता है, लेकिन वहीं पे जो टैडपोल और बोनी फिश है उसमें नाइट्रोजनस वेस्ट तुम्हारे पास अमोनिया है। अब टैडपोल क्या है, फ्रॉग का लार्वा, तो फ्रॉग का लार्वा जो है मुन्ना, ओके, वो क्या है, अमोनोटेलिक है, लेकिन एडल्ट फ्रॉग तुम्हारे पास क्या है जी मुन्ना, यूरियोटेलिक हो गया। तो कहीं ना कहीं इवोल्यूशन आपका हुआ है जी। चलो जो ह्यूमन का डीएनए मुन्ना वो 1.8% जो है वो सिर्फ 1.8% बेस का ही अंतर है आपके चिंपैंजी से, वरना सब कुछ सेम है जी। ठीक है। फिर हम लोगों ने एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस में कल मैंने आपको क्या बताया था मुन्ना जी, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस हमें ये कहता है, वॉन बेयर ने एक बात बोली थी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म जो आज इवॉल्व हुए हमें दिख रहा है वो उसके पास जब वो अपने एम्ब्रियोनिक स्टेज में होगा तो सबसे पहले उसके पास एडल्ट के एंसेस्टर्स कैरेक्टर आते हैं, जिससे बाद में जाके वो आपके पास एक एडल्ट ऑर्गेनिज्म में डेवलप करता है। ठीक है, इसे कुछ एविडेंसेस भी, जैसे फॉर एग्जांपल जो अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है, ओके, ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल में। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल कहां से कहां तक है, तो प्लेटी हेलमिन्थेसिस से लेके कोडेट्स तक है जी। अब हम सभी को पता है कि पहले जाइगोट आया, फिर ब्लास्टुला बनता है, बाद में ग्रैस्टुलेशन होता है। ग्रैस्टुलेशन वो प्रोसेस है जिसके द्वारा तीन जर्म लेयर का आपका फॉर्मेशन हो रहा है जी। ठीक है, अब तीन जर्म लेयर कौन है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। ये आगे चल के ऑर्गन का डेवलपमेंट करते हैं क्या? यस सर करते हैं। कहीं ना कहीं जो मेरे पास एक्टोडर्म जो मेरे को मिल रहा है वही एक्टोडर्म का लेयर मेरे एनालिड्स में मिलेगा क्या? वही एक्टोडर्म का जो लेयर है वो आर्थ्रोपोड में मिलेगा क्या? यस सर। तो ये एविडेंसेस हमको देखने को मिलता है। दूसरा क्या है जी मुन्ना, development in the vertebrates. Okay, जैसे फिश में गिल्स होता है, लेकिन वहीं पर एम्फीबियंस, रेप्टाइल, एप्स और मैमल्स में तुमको लंग्स देखने को मिलता है फॉर the okay respiration. चलो फिर हम लोगों ने ऐसे सारे के सारे एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस के बारे में बात की थी, और हम लोगों ने एक और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात इसके बारे में की थी, presence of temporary structure in the embryo. ये देखने को मिलता है कि जो रेप्टाइल होते हैं उनके पास जो दांत होता है वो तुम्हारे पास मतलब दांत होता है, लेकिन वहीं पे बर्ड्स के पास दांत नहीं होता है। लेकिन जब बर्ड के जो एम्ब्रियो जब अंडे में रहता है तो उसके पास दांत होता है, लेकिन जैसे वो हैच करेगा उसके पास दांत नहीं होता है जी। कहीं ना कहीं जब वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में था तो क्या उसने रेप्टाइलियन कैरेक्टर शो करवाया है? यस सर। अब देखो जो एडल्ट वेल है तुम्हारे पास, एडल्ट वेल हमारी मैमल्स हैं, जब ये फीटस में होती है तो इसके पास तुम्हारे हेयर होता है जी, जो कि एक मैमेलियन कैरेक्टर है। लेकिन जब वो पैदा होता है, जब आप, आपका वेल, क्या उसके पास होता है क्या? बिल्कुल भी नहीं होता है जी। ठीक है, आ जाइए। तो वॉन बेयर ने क्या बताया कि सबसे पहले जो अपीयरेंसेस होगा वो जनरल कैरेक्टर का अपीयरेंसेस होगा as compare to the special character. इसका मतलब जो स्पेशल कैरेक्टर है वो बाद में आता है जी। अब बायोजेनेटिक लॉ को किसने प्रपोज किया था जी मुन्ना? अर्नस्ट हेकल ने प्रपोज किया था। इन्होंने क्या बोला कि जो ऑन्टोजेनी है ना वो रिपीट करती है फाइलोजेनी को। मतलब ऑन्टोजेनी का मतलब होता है डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। जब कोई भी ऑर्गेनिज्म बनता है ना उसके पास एंसेस्टर के कैरेक्टर्स होते ही होते हैं। ओके, रिकैपिचुलेट का मतलब होता है रिपीट करना। ठीक है, चलो जी, अब इन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया, इनका स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी ऑर्गेनिज्म आज हमें दिख रहा है, जो भी ऑर्गेनिज्म जब अपने एम्ब्रियोनिक स्टेज में रहते हैं तो वो सबसे पहले एडल्ट कैरेक्टर शो करते हैं अपने एंसेस्टर के, जैसे कि gills and the tails in the tadpole of the amphibians. Okay, अब देखो जो एम्फीबियंस उनके पास तो लंग है, लेकिन जो टैडपोल है मुन्ना वो लोग रिस्पायर करते हैं गिल से। और एम्फीबियन के पहले कौन था? फिशेस थे, और फिशेस के पास गिल्स होती हैं जी। तो जब कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने एम्ब्रियोनिक स्टेज में रहता है तो वो अपने पास एडल्ट के कैरेक्टर को शो करता है, एडल्ट एंसेस्टर कैरेक्टर को शो करता है एम्ब्रियोनिक स्टेज में, लेकिन धीरे धीरे आपका ओवरकम हो जाता है जी। ठीक है, फिर हम लोगों ने बायोजियोग्राफिकल एविडेंसेस के बारे में कल पढ़ा जी। बायोजियोग्राफिकल एविडेंसेस हमें ये कहती है, इसका बेस्ट एग्जांपल डार्विन फिंचेस वाला है जी। देखो बायोजियोग्राफिकल एविडेंसेस ये कहती है जब कोई भी ऑर्गेनिज्म का पॉपुलेशन जब हैबिटेट में बढ़ने लगे तो वो अपने आप को क्या करते हैं जी मुन्ना, अडॉप्ट कर लेते हैं जी अलग अलग एनवायरनमेंट में रहने के लिए। जैसे कि डार्विन जो कि हमारे एक अमेरिकन साइंटिस्ट है, वो एक वोएज किए, पूरा भ्रमण किया उन्होंने। ओके, शिप के जिस शिप से उन्होंने भ्रमण किया था उसका नाम था H M S Beagle, Her Majesty ship Beagle. ठीक है, वो एक आइलैंड पे पहुँचे जिनका नाम था गैलेपागोस आइलैंड। अब जो गैलेपागोस आइलैंड है ना, ये 22 छोटे छोटे आइलैंड का एक ग्रुप है गैलेपागोस आइलैंड। अब वहाँ पे ना उन्होंने छोटे छोटे आपके स्मॉल ब्लैक बर्ड्स देखा जी, जिसको आज के समय अपन डार्विन फिंचेस कहते हैं जी। अब जो जो ब्लैक बर्ड थी ना, इसका कोई कॉमन एंसेस्टर था, ठीक है, ये कॉमन एंसेस्टर इसका कोई था। ओके, और जो कॉमन एंसेस्टर था ना वो तुम्हारा साउथ अमेरिकन एक सीड ईटिंग बर्ड था जी। अब उन्होंने क्या किया, रैंडमली 20 फिंचेस को उठाया, कितने, 20 फिंचेस को उठाया, और उन्होंने देखा कि 20 के 20 फिंचेस का जो बिक का शेप है और जो साइज है बिक का वो अलग अलग है।
और वो आपके अलग अलग जियोग्राफिकल एरियाज में मिल रहे हैं। अब ये ऐसा मॉडिफिकेशन क्यों हुआ जी मुन्ना? खाने के लिए और कंपटीशन से बचने के लिए हुआ जी। देखो जी, फिर डार्विन के पांच, डार्विन फिंचेस के पांच टाइप्स देखने को मिले। क्या? एक था इंसेक्टिवोरस जो कि इंसेक्ट ईटिंग बर्ड से, एक था तुम्हारे पास फ्रूट ईटिंग बर्ड से, एक सीड ईटिंग बर्ड था और एक तुम्हारे कैक्टस और ग्रेन ईटिंग बर्ड्स थे जी। थे क्या? मतलब ये कौन सा Evolution शो कर रहे हैं? ये डाइवर्जेंट Evolution शो कर रहे हैं। इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं जी। फिर एक होता है, होता है तुम्हारे पास रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनिमल्स। मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूं, बहुत से बच्चों को इसमें अगर डाउट रहेगा तो वो क्लियर होगा। देखो, पहले तुम्हारे पास एक सिंगल लैंड मास हुआ करता था जिसको अपन पेंजिया कहते थे। क्या? पहले के समय एक सिंगल लैंड मास हुआ करता था जिसको अपन पेंजिया कहते थे, ठीक है। जब कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ तो जो सिंगल लैंड मास है वो तुम्हारे पास अलग हो गई। अब इस सिंगल लैंड मास पे सारे एनिमल्स भी थे क्या? उसमें से हमारे पास एक एनिमल था तुम्हारे पास ऑस्ट्रेलिया में, okay, pouch animal, okay, pouch animal जो कि अंडे दिया करता था, ओके। मतलब पहले तुम्हारे पास मार्सुपियल्स मिला करते थे। चलो मैं सिंपल सा बताता हूं जी, हमारे पहले मार्सुपियल्स मिल-, मिला करते थे जी। अब जब कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ, समझो कि दो कॉन्टिनेंट बना, समझो बना कि एक तुम्हारा बना ऑस्ट्रेलिया और एक बना तुम्हारा एशिया। तो जो मेरे मार्सुपियल्स थे वो एशिया में भी गए रहेंगे और ऑस्ट्रेलिया में भी गए रहेंगे जी। अब एशिया का एनवायरनमेंट ऐसा था ना कि जो मार्सुपियल्स थे वो कॉम्पीट करने लगे मैमल से, और मैमल्स डोमिनेट करके मार्सुपियल्स को उन्होंने क्या किया जी मुन्ना, एक्सटिंक्ट कर दिया। और वहां पे अभी क्या मिलने लगे जी मुन्ना आपको, एशिया में मैमल्स मिलने, मिलने लगे जी, जिसको अपन प्लासेंटल मैमल्स कहते हैं जी, ठीक है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में ऐसा नहीं हुआ जी मुन्ना, ऑस्ट्रेलिया का जो एनवायरनमेंट था ना उसने प्लासेंटल मैमल को फेवर ही नहीं किया, बच गया ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स। तो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स ने क्या किया, अपने आप को रिप्रोड्यूस करते गए करते गए और अपने नंबर को बढ़ा दिया जी, ठीक है। अब देखो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल और प्लासेंटल मैमल से बहुत अंतर है क्या? प्लासेंटल मैमल अपने को एशिया में देखने को मिला, प्लासेंटल मैमल यंग वंस को जन्म देता है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन मा-, मार्सुपियल्स आपका एक पाउच एनिमल है जो कि अंडा देता है। लेकिन कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज हमको देखने को मिलती है इन दोनों के अंदर, इसके बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं। इसको अपन कहते हैं रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनिमल, ठीक है। फिर हम लोगों ने सेकंड एग्जांपल देखा कल, discontinuous distribution of the closely related species. कुछ स्पीशीज जो कि बहुत ही सेम दिखते थे उनमें डिसकंटिन्यूअसली डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। फॉर एग्जांपल जब तुम्हारा पेंजिया, जब तुम्हारा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट से जब अलग हुआ तो जो मेरे एलिफेंट थे, ओके, हमारे को इंडिया में भी देखने को मिला, एशिया में, और वही एलिफेंट हमारे अफ्रीका में भी देखने को मिले। अब एशिया कॉन्टिनेंट किधर और अफ्रीका कॉन्टिनेंट किधर है? अब जो ये डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है वो डिसकंटिन्यूअस हुआ है क्या जी, क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज के बीच में। और वहीं पर जो ब्राजील में मेरे पास एलिफेंट उतना नहीं मिल पाया, क्यों नहीं मिल पाया? फेवर नहीं किया जी। अब मेरे कुछ कैमल्स जो है तुमको एशिया में देखने को मिलते हैं और जो लामा आपको साउथ अमेरिका में देखने को मिलते हैं। अभी दोनों अलग-अलग कॉन्टिनेंट है क्या? साउथ अफ्रीका, साउथ अमेरिका और एशिया कितना दूर दूर है, लेकिन सेम टाइप के उनको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, कैमल देखने को मिल रहा है। तो ये डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन इसको कहते हैं। एलिगेटर्स देखो, कुछ एलिगेटर तुमको ईस्ट यूएसए में मिलते हैं, तो जो जो स्पीशीज आपको ईस्ट यूएसए में मिलता है ना, वो सेम स्पीशीज आपको चाइना में ही मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन आपका हुआ था जी, ठीक है। किसी को डाउट है क्या? ओके ओके ठीक है, आ जाओ जी। हाँ नहीं नहीं, इसको अर्नेस्ट हकेल का जो लॉ था ना उसको ना डिस्प्रूव कर दिया गया वॉन बेयर के द्वारा ही जी, ठीक है। चलो जी, किसी को डाउट है क्या मुन्ना यहां तक? क्या यहां तक किसी को डाउट है? Is there any single letter of doubt? बिल्कुल नहीं जी। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारा जो लास्ट एविडेंस बड़ा बचा हुआ है, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस आज हम लोग एक इसको पढ़ने वाले हैं, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। दूसरा हम लोग पढ़ने वाले हैं मुन्ना एडेप्टिव रेडिएशन के बारे में, एडेप्टिव रेडिएशन के बारे में, रेडिएशन, मैं स्पेलिंग गलत लिखता हूं। और हम लोग थर्ड पढ़ेंगे जी मुन्ना कन्वर्जेंट रेडिएशन के बारे में या कन्वर्जेंट Evolution के बारे में, कन्वर्जेंट Evolution के बारे में। शुरू किया जाए। सबसे पहले ना बेटा अपन शुरू करेंगे एडेप्टिव रेडिएशन से। ये सिंपल है because ये तुमको आता है, ये सिंपल है because ये तुमको आता है, बहुत सिंपल है ये। Okay, let's start with the adaptive radiation. Adaptive radiation का दूसरा नाम होता है डाइवर्जेंस। डाइवर्जेंस। अब अडेप्टिव रेडिएशन क्या कहता है? देखो ये कहता है कि फॉर एग्जांपल मैं तुमको एक बहुत देसी एग्जांपल से बताता हूं जी। देखो बिहार, बिहार एक स्टेट है, बिहार एक स्टेट है। चलो मैं बिहार से एग्जांपल से समझाता हूं जी, लोगों को समझ में बहुत आसानी से आएगा, समझिएगा। बिहार एक स्टेट है, बिहार में ना मुन्ना जॉब की अपॉर्चुनिटीज नहीं है। बिहार में क्या ना जॉब की अपॉर्चुनिटीज नहीं है उतना। तो बिहार के लोग क्या करते हैं जी मुन्ना, बिहार के कुछ लोग पंजाब चले जाते हैं, बिहार के कुछ लोग मुंबई चले जाते हैं, बिहार के कुछ लोग जो हैं वो दिल्ली चले गए, कुछ लोग आपके बैंगलोर चले गए, ठीक है, चले गए। क्यों चले गए मुन्ना, क्यों चले गए, क्यों चले गए? क्योंकि बिहार में है तो ये सारे के सारे लोग बिहार से ही है, तो ये सारे के सारे लोग बिहार से ही, को तो कॉमन एंसेस्टर है मुन्ना, सारे लोग हैं बिहार से, मतलब वो कॉमन एंसेस्टर है। अब यहां पे जॉब है नहीं, अब जॉब है नहीं इसका मतलब कंपटीशन बहुत ज्यादा है, मतलब खाने की किल्लत हो जाएगी ना। तो मुन्ना कुछ लोगों ने क्या किया जी मुन्ना, कुछ लोग पंजाब में चले गए, पंजाब में चले गए और पंजाब में जाके पंजाबी लैंग्वेज सीख के उन्होंने वहां पे अपना बिजनेस शुरू कर लिया। कुछ लोग मुंबई में आ गए, मराठी सीखे, उन्होंने बिजनेस अपना शुरू कर दिया। कुछ लोग आपकी दिल्ली में चले गए, ओके, दिल्ली में बिजनेस शुरू कर लिया। कुछ लोग बैंगलोर चले गए और उन्होंने अपना बिजनेस शुरू कर लिया। समझो बड़े ध्यान से जी। तो अडेप्टिव रेडिएशन का डेफिनेशन यही कहता है कि एक कॉमन एंसेस्ट्रल स्पीशीज जो है वो इवॉल्व करता है अलग-अलग न्यू स्पीशीज में।
न्यू स्पीशीज मैं क्यों बोल रहा हूं? तो बिहार का ही बंदा जाके पंजाबी बोल रहा है तो वहां के लोगों को लगेगा ये तो पंजाबी है, तो यहाँ का कॉमन बंदा है। वही बिहार का बंदा महाराष्ट्र में आके मराठी बोल रहा है तो लोग लगे कनेक्ट कर पा रहे हैं वहां के लोग उसको, ठीक है। तो कॉमन एंसेस्ट्रल स्पीशीज ने अपने आप को इवॉल्व कर लिया क्या दूसरे दूसरे स्पीशीज में? क्यों इवॉल्व किया जी मुन्ना? सो that कि वो एक्वायर कर पाए हैबिटेट को। अभी एक्वायर क्यों करना है हैबिटेट को? तो खाने के लिए और स्पेस के लिए, जो कंपटीशन होता है उसके लिए जी। इसका बेस्ट एग्जांपल कौन है? डार्विन के फिंचेस। तो डार्विन, डार्विन फिंचेस का कॉमन एंसेस्टर बर्ड था क्या भाई? एक कॉमन बर्ड था ना, मैंने आपको बताया था, जो कि तुमको साउथ अमेरिका में मिल रहा था। लेकिन अब खाने की इतनी किल्लत हो गई ना कि कुछ बर्ड्स ने अलग-अलग आइलैंड पे जाके अपने बिक्स का शेप और साइज ही बदल लिया। कुछ इंसेक्ट खाने लगे, कुछ सीड खाने लगे, कुछ तुम्हारे पास क्या कहते हैं कैक्टस खाने लगे, तो अलग-अलग तरीके से वो मॉडिफाई कर गए थे। यहां तक कोई डाउट है किसी को? यहां तक कोई डाउट? क्या यहां तक कोई भी डाउट? ठीक है, ये एक एग्जाम्पल मुझे आपको समझाने का था, उसके लिए मैंने लिखा था जी। ठीक है, मैं फिर से यहां पे लिखवा दे रहा हूं मुन्ना, क्या होता है जी अडेप्टिव रेडिएशन का डेफिनेशन कुछ ऐसा है क्या कि एक कॉमन स्पीशीज जो है, एक जो कॉमन स्पीशीज है, कॉमन एंसेस्ट्रल स्पीशीज बोलिए, एक कॉमन एंसेस्ट्रल स्पीशीज ने अपने आप को क्या किया जी मुन्ना, इसने अपने आप को इवॉल्व करवा लिया जी, evolves into a different species. अब इन्होंने एक अलग-अलग एक स्पीशीज बन गए क्या, ये लोग अलग-अलग स्पीशीज बन गए। क्यों ये बने जी? To acquire, to acquire different habitat, acquire different habitat, कि भैया हम लोग अलग-अलग हैबिटेट को एक्वायर कर लें, okay, due to, due to food और स्पेस का कंपटीशन। क्या ये पॉइंट क्लियर है? मैं तुमको ना स्टेट के एग्जांपल से समझा दूंगा अच्छे से, कॉन्सेप्ट क्लियर है। अडेप्टिव रेडिएशन का मतलब यही होता है क्या कि कॉमन एंसेस्टर्स अलग-अलग जगह पर चले जाते हैं, क्यों मुन्ना? बिकॉज ऑफ फूड और स्पेस के कंपटीशन की वजह से। ठीक है, डन है मुन्ना। अब इसका दो एग्जांपल हम लोग पढ़ने वाले हैं जी। एग्जांपल नंबर वन है तुम्हारे डार्विन के फिंचेस, डार्विन के फिंचेस। ठीक है, देखो मैंने आपको क्या बताया कि हमारे पास, हमारे पास ओके, हाँ हाँ, मतलब अलग-अलग जियोग्राफिकल में जाएंगे ना तो वहां पर उनको अडॉप्ट भी तो करना पड़ेगा ना, है ना। अब देखो जो तुम्हारे पास जो सीड ईटिंग बर्ड थी, जो सीड ईटिंग बर्ड थी, इनका कॉमन एंसेस्टर कहां से बिलोंग कर रहा था? वो तो साउथ अमेरिका से बिलोंग कर रहा था। कल ही मैंने बताया कि वो तो साउथ अमेरिका से बिलोंग कर रहा था। अब वो लोगों ने क्या किया जी मुन्ना, कुछ जाके अपने आप को इवॉल्व कर लिए, इंसेक्टिवोरस बन गए कुछ, है ना, कुछ तुम्हारे पास इंसेक्टिवोरस ईटिंग बर्ड, कुछ लोग अपने आप को इंसेक्ट खाने के लिए इवॉल्व कर लिया जी, कुछ लोगों ने अपने आप को फ्रूट खाने के लिए इवॉल्व कर लिया जी, है ना। पांच इसकी स्पीशीज बनी हुई थी जी। कुछ लोग कैक्टस खाने लगे, और कुछ लोग किसमें इवॉल्व हो गए जी मुन्ना, ग्रेन ईटिंग, ग्रेन खाने लगे। और अभी भी कुछ स्पीशीज क्या करते थे जी मुन्ना, वो लोग सीड ही खा रहे थे। अभी भी कुछ स्पीशीज जो थे ना वो सीड ईटिंग ही थे। यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट है? जल्दी बताइएगा, यहां तक कोई डाउट है? ये पहला एग्जाम्पल है मुन्ना, ये तुम्हारे पास पहला एग्जाम्पल है जी, ठीक है। अब एग्जाम्पल नंबर टू जो कि तुम्हारी एनसीईआरटी में दिया और बच्चों को समझ में नहीं आता है। एग्जाम्पल नंबर टू है मेरे मार्सुपियल्स मैमल्स। अब बताइए जो मेरे मार्सुपियल मैमल है वो कहां पे मिल रहे हैं? जो मेरे मार्सुपियल मैमल्स है वो कहां पे मिल रहे हैं बताइएगा? तो ये ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं। क्या ये आपको ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं? मार्सुपियल, प्लासेंटल मैमल्स नहीं कह रहा हूं मैं, मार्सुपियल मैमल्स कह रहा हूं जी। तो ये तुम्हारे ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं जी। ये किसका एग्जाम्पल था? तो ये रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जाम्पल था क्या? Okay, restricted distribution of animal का ये एग्जाम्पल था जी। अब ये तुम्हारे पाउच एनिमल थे क्या? मतलब ये लोग अंडे देने वाले एनिमल थे। अब देखो क्या हुआ जी मुन्ना, अब ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट एक अलग सा बना क्या? अब उस ऑस्ट्रेलिया में पूरे के पूरे क्या है ना मुन्ना, मार्सुपियल्स मैमल्स भरे हुए हैं जी। अब क्या हुआ ना मुन्ना, अब खाने की किल्लत होने लगी। अब एक ही स्पीशीज है मार्सुपियल का, अब खाने की किल्लत होने लगी, आपस में लड़ने लगे। तो जो मेरे मार्सुपियल मैमल्स के एंसेस्टर्स है ना, वो अपने आप को इवॉल्व कर लिए। कुछ लोग पेड़ पे चढ़ के खाने लगे, कुछ लोग जमीन को खोद के खाने लगे, ठीक है। ये भी तुम्हारा अडेप्टिव रेडिएशन का एग्जाम्पल है जी, ठीक है। देखो इसको अपन ऐसे कुछ पढ़ते हैं, देखो ये मेरे पास मार्सुपियल मैमल का कोई कॉमन एंसेस्टर होगा, कोई कॉमन एंसेस्टर होगा क्या बताइए? कोई कॉमन एंसेस्टर इनका होगा? अब ये लोग मुन्ना अलग अलग जगह पर जाके अलग अलग तरीके से इवॉल्व हो गए जी। कुछ मेरे मार्सुपियल मैमल्स जो है ना मुन्ना, वो एंट खाने लगे, होता ना एंट, एंट खाने लगे। उसको अपन ने क्या बोल दिया जी मुन्ना, नमकैट बोल दिया, नमबैट बोल दिया, है ना, नमबैट, या तुम्हारे बैंडेड, बैंडेड एंट ईटर बोला गया, ठीक है, या इसको अपन नमकैट भी कहते हैं जी।
क्लियर है? ओके, नमकैट। अच्छा, कुछ तुम्हारे कंगारू पाउच एनिमल है, कंगारू में तो थे ही वो लोग, कुछ कुछ मेरे छुछुंदर बन गए, मार्सुपियल मोल्स बन गए, कुछ छुछुंदर बन गए, है ना। कुछ तुम्हारे पास स्पॉटेड कसकस, कसकस में इवॉल्व हो गए, दिख रहा हूं ना मैं, दिख रहा है ना, हाँ। कुछ तुम्हारे पास मार्सुपियल रैट बन गए, चूहे बन गए, सुपियल कैट बन, रैट बन गए, सॉरी कैट कह रहा हूं मैं, रैट बन गए। कुछ तुम्हारे हवे में उड़ने के लिए बन गए जी, कुछ हवा में उड़ने के लिए बन गए, उनको अपन ने फ्लाइंग फैलेंजर बोल दिया। ओके, फ्लाइंग फैलेंजर। कुछ तुम्हारे पास किसमें मॉडिफाई किया जी, फ्लाइंग फैलेंजर हो गया, उसके बाद ग्लाइडर्स। तो ये कॉमन एंसेस्टर ही था जो देखो कैसा इवॉल्व हुआ है जी। कुछ मेरे Tasmanian, Tasmanian cat, okay tiger cat में इवॉल्व हो गए। कुछ तुम्हारे पास ये बन गए, क्या कहते हैं, पांडा बन गए, कोला, मेरे पांडा बन गए। हम्म? कुछ तुम्हारे पास इवॉल्व करके बैंडिकूट, इनके ऊपर आपको मार्क्स देखने को मिलता है, बैंडिकूट। क्लियर है? तो इस तरीके से ये लोग आपके इवॉल्व कर गए जी। ओके चलो जी, किसको डाउट है यहां तक? क्या किसको यहां तक डाउट है क्या? जल्दी बताना जी। बॉब कैट इसमें नहीं, बॉब कैट तुम्हारा प्लासेंटल मैमल्स है। मैं फिर कह रहा हूं अंतर है, बहुत अंतर है। अभी हम लोग सिर्फ मार्सुपियल मैमल्स के बारे में पढ़ रहे हैं जो कि आपको ऑस्ट्रेलिया में मिला करते थे, ठीक है। तो तुम देख रहे हो इनका एक कॉमन एंसेस्टर था जो कि फूड और स्पेस के लिए अलग-अलग तरीके से कुछ एंट खाने लगे, कुछ कंगारू में इवॉल्व हो गए, कुछ तुम्हारे छुचुंदर बन गए, कुछ तुम्हारे स्पॉटेड कसकस बन गए, कुछ तुम्हारे चूहे बन गए, कुछ हवे में उड़ने लगे, कुछ ग्लाइडर्स को चढ़ने लगे, कुछ टाइगर कैट में इवॉल्व हो गए, ओके, कुछ मेरे पांडा बन गए और तुम्हारे बैंडिकूट। क्लियर है? कोई डाउट यहाँ पे? इतनी सी भी डाउट? देखो मैं तुमको बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करवा रहा हूं। एक थे मार्सुपियल मैमल्स, एक थे प्लासेंटल मैमल्स। तो प्लासेंटल मैमल्स का अलग एग्जाम्पल है। हमने क्या बताया प्लासेंटल मैमल्स कैसे ओरिजिनेट हुए जी मुन्ना? जब कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ तो एशिया में ना तुम्हारे मार्सुपियल मैमल्स आए थे, लेकिन वो सर्वाइव नहीं कर पाए because उनको प्लासेंटल मैमल ने एक्सटिंक्ट कर दिया और उनको फेवर भी नहीं किया एनवायरमेंट ने। ठीक है, चलो जी, यहां तक किसको डाउट है? तो अडेप्टिव रेडिएशन क्लियर हो गया। अडेप्टिव रेडिएशन हमें यह कहता है कि जब कोई कॉमन एंसेस्ट्रल स्पीशीज अपने आप को इवॉल्व कर लेगा डिफरेंट स्पीशीज के अंदर to acquire a different habitat, क्यों Munna? Due to the food and space competition. तो दो एग्जांपल याद रखना, एक है तुम्हारे डार्विन के फिंचेस और दूसरा एग्जांपल है तुम्हारे मार्सुपियल मैमल्स।
डन मुन्ना, ओके यस, चलो ओके। एक प्रकार का मार्सुपियल मैमल्स में इवॉल्व किया हुआ है मीनाक्षी, मीनाक्षी, ठीक है। चलो अब सेकंड तुम्हारा Evolution कौन सा था जी मुन्ना? Convergent evolution. Okay, convergent evolution. अब कन्वर्जेंट Evolution को अपन कन्वर्जेंस भी कहते हैं, एडेप्टिव कन्वर्जेंस भी कहते हैं। तुमको ना मुन्ना बहुत जगह पर ना टीचर लोग है ना कंफ्यूज कर लेते हैं, कंफ्यूज होने वाला टॉपिक नहीं। ये चैप्टर ऐसा है ना कि तुम दस टीचर से पढ़ोगे ना वो तुमको दस अलग अलग भाषा में बताएँगे और तुम कंफ्यूज हो जाओगे। तो इस चैप्टर को एक ही टीचर से पढ़ो और एकदम ठीक से पढ़ लो, जो तुमको एनसीईआरटी भी साथ में कवर करवा दे, तो मैं करवाऊँगा वो भी, ठीक है। देखो अब ये अलग टॉपिक है, कन्वर्जेंट Evolution एक अलग टॉपिक है। अच्छा अब देखो तो जो मेरे एडेप्टिव रेडिएशन है मुन्ना, क्या वो डाइवर्जेंस शो कर रहा है क्या? क्या वो तुम्हारे पास डाइवर्जेंट Evolution शो कर रहा है क्या? भाई एक कॉमन एंसेस्टर था जो कि अलग अलग में देखो यहाँ पे इवॉल्व कर गया है, ठीक है। अब ये अलग टॉपिक है एकदम, कन्वर्जेंट Evolution अलग टॉपिक है। कन्वर्जेंट Evolution क्या कहता है कि समझिए एक आइसोलेटेड एरिया है, एक आइसोलेटेड एरिया है और एक आइसोलेटेड एरिया में जब दो तुम्हारे डाइवर्जेंस चलेंगे, समझो एक, एकदम समझो, सिंपल सा समझो यार, मैं पहले ना तुमको देसी भाषा में समझा देता हूं, उसके बाद मैं तुमको उसका डेफिनेशन लिखाऊँगा। समझो ये एक एरिया है, ये एक तुम्हारा आइसोलेटेड एरिया है। अब इस आइसोलेटेड एरिया में समझो एक तुम्हारे पास यहां पे चल रहा है क्या जी, एक तुम्हारे पास यहां पे क्या चल रहा है जी मुन्ना, डाइवर्जेंट Evolution चल रहा है, चल रहा है। एक, एक, एक ही एरिया, ये एक आइसोलेटेड एरिया है, एक जगह पर तुम्हारे पास डाइवर्जेंट Evolution चल रहा है और वहीं पे एक और एक स्पीशीज अपने आप को इवॉल्व कर रही है और वो भी तुम्हारे पास डाइवर्जेंट Evolution शो कर रही है। तो मुन्ना क्या देखने को मिलता है ना, तो अगर आप कहीं ना कहीं देखोगे एक ऐसा पॉइंट आ रहा है जहां पे ये दोनों स्पीशीज आपस में मिल रहे हैं, ठीक है। जब दो एडेप्टिव रेडिएशन होता है किसी भी आइसोलेटेड एरिया में, अब सेमी इकोलॉजिकल नीच है क्या, जो एडेप्टिव फोर्स है, then the adaptive force shows the convergent evolution. जब दो एडेप्टिव रेडिएशन होता है तो जो मेरे एडेप्टिव फॉर्म्स है ना, वो तुम अगर देखोगे तो वो क्या शो कर रहे हैं, तुम्हारे कन्वर्जेंट शो कर रहे हैं क्या, Evolution को शो कर रहे हैं। अब यहां पर जो स्पीशीज मिलेंगे ना वो तुम्हारे पास सेम फिजिकल कैरेक्टर में दिखेंगे, सेम फिजिकल कैरेक्टर में दिखेंगे। तुम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाओगे कि भैया ये दोनों अलग अलग है, तुमको लगेगा कि सेम ही है ये। तो इसका एग्जाम्पल है तुम्हारे marsupial mammals and placental mammals. बताऊँगा मैं, बिल्कुल भी घबराओ मत, आराम से पढ़ेंगे उसको भी, ठीक है।
ठीक है, ओके, हाँ है सब लिखना है तुमको, नोट्स बनाना है, ये सभी को समझ में आया। तो कन्वर्जेंट Evolution हमें ये कहता है क्या कि जब दो मेरी अडेप्टिव रेडिएशन हो किसी एक आइसोलेटेड जगह पर, तो अडेप्टिव जो फॉर्म्स है ना मुन्ना, मेरे दोनों जो फॉर्म्स हैं वो क्या शो करेंगे, वो मेरे कन्वर्जेंट Evolution शो करेंगे। इस पॉइंट पे जो भी ऑर्गेनिज्म रहेगा, इस पॉइंट पे जो भी ऑर्गेनिज्म मिलेगा ना, उनका फिजिकल कैरेक्टर सेम रहेगा। समझो ऐसा कि ये तुम्हारे अंडे देने वाले एनिमल्स हैं और ये तुम्हारे पास यंग वंस को जन्म देने वाले एनिमल्स हैं, समझो। अब यहां पर तो भैया वो सेम ही दिख रहे हैं ना, तुम डिस्टिंग्विश ही नहीं कर पाओगे कि वो अंडे देने वाला था या वो तुम्हारे पास यंग वंस को दिख रहा है, यंग वन से पैदा हुआ है, ठीक है। तो इसी को अपन कहते हैं जी मुन्ना क्या, इसी को हम लोग कहते हैं, ओके, क्या कहते हैं इसको, एक मिनट रुक जाओ, इसी को हम लोग कहते हैं क्या जी मुन्ना, कन्वर्जेंट Evolution. पहले इसका डेफिनेशन लिखो, मैं पूरा इसका डायग्राम भी बनवाऊंगा। क्या इसका डेफिनेशन ऐसा कहता है कुछ कि if to adaptive radiation, जब दो अडेप्टिव रेडिएशन हो which occur at isolated area, isolated area, अब जो ये आइसोलेटेड एरिया है ये सेम इकोलॉजिकल नीश में आना चाहिए, but same ecological niche, niche same होना चाहिए, जगह सेम होना चाहिए। Then adaptive form क्या शो करेगा, they will show convergent Evolution, ठीक है। अब जो ये कन्वर्जेंट Evolution होगा ना, इसमें जो एनिमल मिलेंगे उनका सेम फिजिकल कैरेक्टर होगा, ठीक है। इसके बेस्ट एग्जाम्पल गुरु कौन है पता है आपको? इसके बेस्ट एग्जाम्पल है तुम्हारे पास, ओके, मार्सुपियल मैमल्स। फिर से बताओ, मार्सुपियल मैमल्स किधर मिल रहे हैं? मार्सुपियल मैमल्स ये आपको मिल रहे हैं कहां पे? ये मिल रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में। और तुम्हारे प्लासेंटल मैमल्स, तो कंफ्यूज मत होना, बहुत से बच्चों को मैं देखता हूं कि जब बात करेंगे एडेप्टिव रेडिएशन का, वहां पे मुंह खोल देते प्लासेंटल मैमल्स। नहीं बेटा, एडेप्टिव रेडिएशन का एग्जांपल है मार्सुपियल मैमल्स, कॉमन एंसेस्टर अलग-अलग डायरेक्शन में रेडिएट कर गया है। लेकिन convergent Evolution is the best example of the marsupial mammals and the placental mammals. चलो इसको समझे क्या एक डायग्राम से, एक डायग्राम से समझते हैं जी। मैं यहां पे क्या बोल रहा हूं मेरे प्यारे बालकों, ये एक मेरा आइसोलेटेड एरिया है, समझो this is my isolated area, ठीक है, ये मेरे पास कौन है जी मुन्ना? आइसोलेटेड एरिया है जी, ठीक है। इस आइसोलेटेड एरिया में क्या हुआ जी मुन्ना, मेरे पास है ना दो ठो स्पीशीज मिल रहे हैं जी। ओके, समझो ये तुम्हारे पास ऑस्ट्रेलिया और ये तुम्हारा एशिया है। ये क्या है तुम्हारे पास? ऑस्ट्रेलिया है जी। अब ऑस्ट्रेलिया में तुमको क्या देखने को मिलेगा जी मुन्ना? मार्सुपियल, मार्सुपियल्स देखने को मिलेंगे। और समझो ये मेरे पास एशिया है, दिख रहा है ना प्रॉपर, ये एशिया है। यहां पर तुमको प्लासेंटल मैमल्स देखने को मिल रहे हैं, प्लासेंटल मैमल्स देखने को मिल रहे हैं, मिल रहे हैं देखने को। अब देखो तो इस मार्सुपियल का कोई कॉमन एंसेस्टर होगा, इस मार्सुपियल का कोई कॉमन एंसेस्टर होगा, होगा कोई कॉमन एंसेस्टर है क्या? और यहां पे प्लासेंटल मैमल का भी कोई कॉमन एंसेस्टर होगा, होगा, होगा क्या? अब देखो समझिए मेरे प्यारे बालकों, एक अब ये तुम्हारे पास दोनों अडेप्टिव रेडिएशन शो करेंगे क्या? ये भी अडेप्टिव रेडिएशन शो करेगा, ओके ठीक है, आ जाओ जी। और ये भी तुम्हारा अडेप्टिव रेडिएशन शो करेगा, बोल मेरी जान, शो करेगा ये, ये दोनों तुम्हारे पास रेडिएशन शो करेंगे, ठीक है। समझो, समझो मार्सुपियल जो है वो तुम्हारे पास मार्सुपियल मोल बना, यहां पर वो मार्सुपियल मोल बना, ठीक है। वहीं पर प्लासेंटल मैमल्स भी जब रेडिएट करेगा तो ये क्या बनाएगा मुन्ना? प्लासेंटल मोल बनाएगा। लेकिन मेरी जान बड़ी बात यहां पे पता है क्या है कि जो मेरे प्लासेंटल मैमल है और जो मेरी मार्सुपियल मोल है, अब एक पॉइंट मैं और यहां पे लिखवाना चाहूंगा जी। अब जो मेरे मार्सुपियल है मुन्ना, वो तुम्हारे एग लेइंग है क्या? ये अंडे देने वाले हैं, ये एग लेइंग है। लेकिन जो मेरे प्लासेंटल मैमल्स है वो सीधा का सीधा यंग वंस को जन्म देते हैं, सीधा बर्थ आपके यंग को बर्थ देते हैं जी। अब देखो हमने क्या बताया कि जो मेरे मार्सुपियल जो है मेरे पास वो रेडिएट करके मार्सुपियल मोल बनाया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लासेंटल मैमल रेडिएट करके प्लासेंटल मोल बनाया। लेकिन मेरे प्यारे बालकों सबसे बढ़िया बात यहां पे क्या है ना कि इनके बीच में फिजिकल कैरेक्टर सेम है, ये दोनों सेम फिजिकल कैरेक्टर शो करते हैं। मतलब कोई इनको सामने से देख के ये नहीं बोल सकता है कि ये अंडे से पैदा हुआ है कि ये सीधा यंग वन सीधा बर्थ हुआ है। समझ में आया? एक और एक ऐसे एग्जांपल है तुम्हारे पास, एक और एक ऐसे एग्जांपल है तुम्हारे पास जैसे कि फ्लाइंग फेलेंजर्स, फेलेंजर।
ठीक है, फ्लाइंग फेलेंजर। ये तुम्हारे पास क्या जी मुन्ना, मार्सुपियल मैमल्स रेडिएट किया है जी। वहीं पे प्लासेंटल मैमल्स क्या बना था तुम्हारे पास, फ्लाइंग स्क्विरल, है ना, स्क्विरल। अब बताइए, अब यहां पर ये दोनों क्या हैं, अब ये दोनों तुम्हारे पास क्या शो करेंगे बताइए। अब ये दोनों में तुम्हारे पास सेम ही फिजिकल कैरेक्टर होगा क्या? इन दोनों में सेम फिजिकल कैरेक्टर है। मतलब क्या कि अगर दो मेरा अगर अडेप्टिव रेडिएशन होगा तो वो आगे चल के क्या बनने वाला है बताइए। ओके, हाँ, ये अगर दो मेरी अडेप्टिव रेडिएशन अगर सेम इकोलॉजिकल नीश में हो रही है किसी आइसोलेटेड एरिया में, तो वो आगे चल के कन्वर्ज करते हैं। तो ये नीट का क्वेश्चन रह चुका है कि दो कन्वर्जेंट, दो डाइवर्जेंट इवोल्यूशन आपके आगे चल के कन्वर्जेंट इवोल्यूशन बनते हैं, ठीक है। अब देखो ये तो तुम्हारे पास अंडे से पैदा हुआ है, कौन, मार्सुपियल मोल्स। प्लासेंटल मोल्स जो है तुम्हारे पास वो तो यंग वन सीधा बर्थ हुआ है इनका, लेकिन इनका फिजिकल कैरेक्टर एकदम सेम है, एकदम सेम है फिजिकल कैरेक्टर। क्या ये सभी को समझ में आया मेरे प्यारे बालकों? क्या ये सभी को समझ में आया क्या? मैं फिर से रिवाइज करवा रहा हूं मुन्ना, एडेप्टिव कन्वर्जेंस का मतलब होता है कि अगर जब दो एडेप्टिव रेडिएशन चलता है किसी भी आइसोलेटेड एरिया में बट सेम इकोलॉजिकल नीश में, तो मेरे जो एडेप्टिव फॉर्म है ना वो आगे चल के कन्वर्ज करते हैं। तो जो कन्वर्ज जहां पे कर रहे हैं ना, तो वहां पे जो भी ऑर्गेनिज्म मिलेंगे उनका फिजिकल कैरेक्टर एकदम सेम होगा। तुम देख के बिल्कुल नहीं बता पाओगे, बता पाओगे कि ये अंडे से हुआ है और ये सीधा यंग वन से ऐसा पैदा हुआ है। पक्का दिल पर हाथ रख के बोलो यार, झूठ नहीं बोल रहे हो सर, समझ में आ गया है जी, समझ में आया, इसी बात पे एक लाइक बनता है बेटा। ओके, समझ में आया, इसी बात पे एक लाइक बनता है अपने को। ओके यस, पक्का पक्का। देखो मैं नोट्स प्रॉपर लिख पा रहा हूं बिकॉज इसके बाद अभी जब अपन अभी एनसीईआरटी की जब रीडिंग करेंगे ना, तो तुम बोलोगे कि सर हमको सब कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है। आ जाओ जी, थोड़ा डिफरेंस बिटवीन लिख ले मुन्ना, कुछ इनके बीच में डिफरेंस बिटवीन लिख लेते हैं, क्योंकि ना मैक्सिमम नीट के बच्चों को ना यही डिफरेंस नहीं पता था कि मार्सुपियल मैमल्स अलग है या प्लासेंटल मैमल्स अलग है। तो बेटा जमीन आसमान का फर्क है दोनों में, ठीक है। देखो marsupial mammals, okay marsupial mammals, एक कह रहा है कि सर अभी आप प्लस से भी बढ़िया पढ़ा रहे हो यूट्यूब में। अरे ऐसी बात नहीं है भाई, <laughs> तुम बदनाम कर दोगे रे। एक होता है मार्सुपियल मैमल्स और एक होता है तुम्हारे पास ऑस्ट्रेलियन मैमल, ऑस्ट्रेलियन में कह रहा हूं प्लासेंटल मैमल्स। अब देखो, अब है ना तुमको बिल्कुल भी रटना नहीं है। एडेप्टिव रेडिएशन क्लियर है मुन्ना, उसका एग्जांपल कौन है तुम्हारे पास, मार्सुपियल है। ये तुम्हारे पास एडेप्टिव कन्वर्जेंस का एग्जांपल है, ठीक है। अब पहला एग्जांपल अपन देख लेते हैं, पहला, पहला एग्जांपल बाद में कन्वर्जेंट में ही हो जाता है। सर जो एग ले करता है वो एशियन होता है या नहीं, नहीं देखो मैं फिर से बता रहा हूँ जी, जो अंडे देने वाला है वो ऑस्ट्रेलियन है, जो एशियन है मुन्ना वो क्या है तुम्हारे पास, जो एशिया, अपन एक एग्जांपल लिया एशिया का ऐसा, वो तुम्हारा यंग वंस को जन्म दे रहा है। जितने भी तुम्हारे मार्सुपियल्स, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स है, वो तुम्हारे एग लेइंग है, अंडे देने वाले, मैंने कल ही बताया था, ठीक है। जैसे कि मार्सुपियल मैमल समझो एक ये है तुम्हारे पास मार्सुपियल मोल, तो जो मेरे मार्सुपियल मोल्स होते हैं मेरे पास, उसका यहाँ पे मुन्ना कौन बनेगा कॉमन, यहाँ पे कॉमन का कौन बनेगा जी मुन्ना, प्लासेंटल मोल्स। ये दोनों तुम्हारे पास फिजिकल कैरेक्टर में सेम दिखते हैं जी। फिर तुम्हारे पास क्या ले लें, मार्सुपियल रैट ले लें, रैट जिसको अपन मार्सुपियल माउस भी कहते हैं। अब ये तुम्हारे पास यहाँ पे क्या बनेगा जी मुन्ना, प्लासेंटल माउस या प्लासेंटल रैट। अब नीट में यहां से कैसे क्वेश्चन आएंगे ना मैं बताता हूं अभी। थर्ड रैट हो गया, माउस हो गया, नमकैट ले ले, नमकैट, नमकैट को अपन ने क्या बोला था, ओके नम, नमकैट मैं कह रहा हूं, नमबैट को एंट ईटर बोला था जी, बैंडेड एंट ईटर। तो यहां पर क्या होंगे जी मुन्ना, यहां पर तुम्हारे पास क्या होंगे जी प्लासेंटल मैमल्स में, ये तुम्हारे पास प्लासेंटल एंट ईटर होंगे, प्लासेंटल एंट ईटर होंगे, ठीक है। चलो फोर्थ के बारे में भी हम बात करते हैं जी मुन्ना, फ्लाइंग फैलेंजर, फ्लाइंग फैलेंजर ये तुम्हारे पास क्या है, मार्सुपियल मैमल्स है। अब वहीं पर तुम्हारे पास यहां पर क्या होंगे जी मुन्ना, प्लासेंटल मैमल्स में वो फ्लाइंग स्क्विरल होंगे, अभी अपन ने देखा ना पीछे। फिफ्थ वाला पॉइंट कट नहीं रहना किधर, चलो फिफ्थ, फिफ्थ में अगर हम बात करेंगे Tasmanian tiger cat, Tasmanian tiger cat, ये क्या है जी तस्मेनियन टाइगर कैट, ये तुम्हारे मार्सुपियल मैमल्स हैं। यहीं पर तुम्हारे प्लासेंटल मैमल्स क्या बनेंगे तुम्हारे पास, बॉब कैट। ये नीट में आता है सवाल, ये सवाल नीट में आता है जी। तस्मेनियन टाइगर कैट तुम्हारे पास क्या है जी, मार्सुपियल मैमल्स है, तो इसका प्लासेंटल मैमल कौन होगा जी, बॉब कैट। ओके सिक्स है तुम्हारे पास तस्मेनियन वुल्फ, तस्मेनियन वुल्फ। अब यहां पर वो क्या बनेगा, तस्मेनियन वुल्फ, यहां पर तुम्हारे पास प्लासेंटल वुल्फ बनता है, ठीक है। चलो सेवेंथ, सेवेंथ अपन पहले लाइन से लिख लेते हैं, उसके बाद अपन इसका, इनका ऑल्टरनेट सामने वाला प्लासेंटल मैमल्स लिख लेते हैं। स्पॉटेड कस्कस, ओके एट में तुम्हारे पास और कौन सा आता है प्लासेंटल अपना मार्सुपियल मैमल्स में, कंगारू।
गारू, कंगारू और नाइन्थ आएगा तुम्हारे पास बैंडिकूट। देखो यार मेरे को याद है, तुमको भी याद रखना पड़ेगा, ओके, वरना ना तुम पेपर में एकदम सब कुछ हिला कर आओगे जी। अब बताओ जी, अब जो मेरा स्पॉटेड कस्कस है मुन्ना, उसका प्लासेंटल मैमल कौन है जी? आ, बता दे रहा हूं मैं, नहीं हो रही है उसमें, हो रही है, नहीं, नहीं अमित हो रही है, क्लासेस हो रही है उसमें, हम बता दे रहे हैं। लीमर उसमें फैकल्टी कोई और ले रहा है यार, हो रही है क्लासेस, वो क्लासेस हो रही है लेकिन फैकल्टी कोई और ले रहा है, बता दे रहा हूं मैं। कंगारू जो है मुन्ना वो तुम्हारे पास एंटीलोप है क्या? एंटीलोप, ओके एंटीलोप आ जाओ जी। और तुम्हारे पास जो बैंडिकूट है, जो बैंडिकूट है वो तुम्हारे पास हेजहॉग है। इस बार इसका स्पेलिंग देख लेना, हेजहॉग, ठीक है, ओके। तो ये तुम्हारे पास तुमको याद रखना है जी। स्पॉटेड कस्कस वाला भी तुम्हारे पेपर में पूछा गया है जी। क्या सभी को क्लियर हो गया? क्या ये सभी को क्लियर हो गया क्या? एक बार बताइएगा, क्या ये सभी को क्लियर हो गया अच्छे से? बताइए थोड़ा ध्यान से। अडेप्टिव रेडिएशन क्लियर हो गया सभी को? अडेप्टिव रेडिएशन का मतलब क्या होता है जी मुन्ना, कि जब एक कॉमन एंसेस्टर स्पीशीज अलग अलग एरिया में अलग अलग स्पीशीज में इवॉल्व करता है, अलग अलग हैबिटेट में due to the food and space की कंपटीशन की वजह से। कन्वर्जेंट Evolution ये कहता है कि जब दो तुम्हारी अडेप्टिव रेडिएशन चलती हैं तो उस समय क्या होता है, आइसोलेटेड एरियाज में then adaptive form जो है ना मुन्ना वो कन्वर्जेंट Evolution शो करती है, और जो भी स्पीशीज उस कन्वर्जेंट पॉइंट पे आते हैं उनमें सेम तुम्हारा फिजिकल कैरेक्टर होता है, ठीक है। चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अब तुम्हारे पास आखिरी वाला जो बचता है तुम्हारे पास, उसका नाम है तुम्हारे पास क्या है जी मुन्ना, वह तुम्हारा पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। क्या है? Palaeontological evidence. अब पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस थोड़ा सा अलग है मुन्ना, ये थोड़ा सा अलग है जी। हाँ, इसमें क्वेश्चन मैच करने वाला आता है, ये आकाश क्वेश्चन मैच करने वाला ही आता है। इसको ना बेस्ट एविडेंस माना गया Evolution का। अब इसको बेस्ट एविडेंस क्यों माना गया, कल मैंने ये बात लिखाई थी। देखो आप सभी लोग जानते हो ना, हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में सुना है कहीं पे, कहीं कहीं पे सुना है हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में? कहाँ पे हिस्ट्री में सुना होगा जी। अलग अलग सिविलाइजेशन हुई, इनकी हमें बातें कैसे पता चली, हमें कैसे पता चला कि हड़प्पन सिविलाइजेशन हुआ था, इतने साल पहले हुआ था, ये कैसे पता चला हमें? तो because हम लोगों ने जब रॉक की स्टडी की, अलग अलग रॉक्स की जब हम लोगों ने स्टडी की, तब हमें समझ में आया जी। हम्म, हम्म। तो पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस में क्या होता है ना मुन्ना, हम लोग फॉसिल्स की एविडेंसेस कहते हैं, करते हैं जी। यहाँ पे कोई थियोरी नहीं आ रहा है, यहाँ पर एक्चुअली में जो फॉसिल्स हमारे पास प्रेजेंट होता है हम लोग उसकी कार्बन डेटिंग करते हैं, कार्बन डेटिंग करते हैं या अपन इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस मेथड को यूज करके उसका एज पता करते हैं कि कितना साल पुराना ये आपका है जी।
ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, जो फॉसिल्स होता है, फॉसिल्स क्या होता है जी मुन्ना? फॉसिल किसी भी ऑर्गेनिज्म का हार्ड पार्ट या एक्सक्रीटा या उसका इम्प्रिंट जो तुम्हारे सेडिमेंट्री रॉक में डिपोजिट। अब सेडिमेंट्री रॉक क्या होता है सर? आपको ये पता ना, हमारे सॉइल का एक अलग अलग लेयर है। जब सिविलाइजेशन हुआ है तो तुम्हारे पास अलग अलग एक लेयर्स बन गई हैं जी। उसी में से एक लेयर है तुम्हारे पास सेडिमेंट्री रॉक का। तो सेडिमेंट्री रॉक में ना मुन्ना तुम्हारे पास बहुत सारे जो एंसेस्टर्स हैं हमारे वो दब गए एज इट इज, उनके इम्प्रिंट्स एज इट इज उस रॉक्स में छपे हुए हैं जी। जब हम लोग उस फॉसल का जब हम लोग कार्बन डेटिंग करते हैं तो हमें समझ में आता है कि वो कितने साल पुराना है जी। और इसी से हम लोगों ने मिसिंग लिंक को पता किया है। जो आर्कियोप्टेरिक्स के बारे में हमने बात किया था ना कि वो मिसिंग लिंक है तुम्हारे पास रेप्टाइल और बर्ड्स के बीच में, उसकी खोज भी तुम्हारी पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस ने ही की थी, ठीक है। तो पहले ये समझते हैं कि पैलेंटोलॉजी क्या होता है। बताइए भाई, पैलेंटोलॉजी क्या होता है? पैलेंटोलॉजी, पैलेंटोलॉजी बताइए, what do you mean palaeontology? तो पैलेंटोलॉजी का मतलब होता है it's a branch of science. ये ब्रांच ऑफ साइंस है जो किनसे डील करता है, which deals with, that deal with study of fossils. यहां पे फॉसल्स की स्टडी की जाती है क्या जी बताइए? यहां पे फॉसल्स की आपकी स्टडी की जाती है जी, ठीक है। आइए जी, अब सवाल आता है कि सर ये फॉसल क्या होता है जी? अच्छा ठीक है, रुक जा रुक जा, एग लेइंग है तो जब वो अडॉप्ट कर लेंगे तो मैमल्स, नहीं नहीं नहीं, वो अडॉप्ट नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? बिकॉज उनको एनवायरनमेंट फेवर ही नहीं करता है वहां पे, वैसा एनवायरनमेंट है ही नहीं। नीट फाइटर अमित, हम आपका क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं, ठीक है, प्लीज थोड़ा सा रुक जाओ यार। नीट फाइटर आई होप आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया आपको। अब फॉसिल्स क्या होता है मुन्ना, कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का रिमेन पार्ट ऑफ किसी भी ऑर्गेनिज्म का, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, एन ऑर्गेनिज्म, कोई ऑर्गेनिज्म हो या कोई हार्ड पार्ट हो उस ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। हाँ मैंने बता दिया यार आंसर, ओके। कोई भी ऑर्गेनिज्म है, कोई हार्ड पार्ट हो या तुम्हारा एक्सक्रीटा हो या इम्प्रिंट हो, ओके, इम्प्रिंट होता है ना, जो तुम्हारा डिपॉजिट हो गया है इन सेडिमेंटरी रॉक, है ना, okay, over a millions of year, इसी को अपन फॉसिल्स कहते हैं क्या जी? क्या अपन इसी को फॉसिल कहते हैं क्या? क्या कोई भी ऑर्गेनिज्म या ऑर्गेनिज्म का हार्ड पार्ट या उसका एक्सक्रीटा या उसका इम्प्रिंट जो छाप है, जब वो सेडिमेंट्री रॉक में अगर डिपॉजिट हो जाता है बहुत समय तक, ओके, डिपॉजिट हो जाता है बहुत समय तक, मिलियंस ऑफ ईयर तक, उसको अपन कहते हैं फॉसिल्स, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग फॉसिल की स्टडी के लिए मुन्ना, इसकी स्टडी के लिए हम लोग कार्बन डेटिंग को यूज करते हैं क्या? कार्बन डेटिंग से हमें उस फॉसल का एज पता चलता है। ओके, सेकंड, उस अगर हमको पता करना है कि भैया ये कितना पुराना है तो एक नया मेथड आया है जिसका नाम है electron spin resonance, ESR। ESR से भी अपन पता करते हैं इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस, जिनसे कि अपन उम्र को पता करते हैं कि भाई कितना पुराना ये तुम्हारे पास फॉसल है जी, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जांपल है तुम्हारे पास आर्कियोप्टेरिक्स, जो कि तुम्हारे एनसीईआरटी में लिखा गया है। ओके, आर्कियोप्टेरिक्स के बारे में बताओ, जो मेरी आर्कियोप्टेरिक्स है वो क्या है? जो मेरी आर्कियोप्टेरिक्स है ये तुम्हारा मिसिंग लिंक है या कनेक्टिंग लिंक है? तो ये तुम्हारा मिसिंग लिंक है। मिसिंग लिंक का मतलब क्या, हमारे पास अभी ये नेचर, अभी वाले करंट एनवायरनमेंट में ये मिलता नहीं है, बट इसका फॉसल हमें मिला हुआ है, बट हमें इनका फॉसल जो है ना मुन्ना वो हमें मिला हुआ है। ओके, एक सेकंड रुको यार, एक सेकंड बच्चों, just give me a second. हमें इनका फॉसल मिला हुआ है, तो ये मिसिंग लिंक है मुन्ना किसके बीच में जी? Between reptiles and birds, birds और रेप्टाइल्स के बीच में मिसिंग लिंक। अच्छा, ऐसा क्या है मुन्ना? ओके, इसका मतलब, इसका मतलब ओके आर्कियोप्टेरिक्स क्या है पहले इसको समझो। ये आर्कियोप्टेरिक्स क्या होता है जी? इसमें कितने ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर्स हैं जी? आर्कियोप्टेरिक्स में दो ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टर है जी, दो ग्रुप का कैरेक्टर है जी, character of a two groups, दो ग्रुप का यहां पे कैरेक्टर है, ठीक है। आ जाओ जी। अच्छा, ऐसा बोला जाता है कि जो तुम्हारे मॉडर्न बर्ड्स है ना, जो तुम्हारी आज की जो बर्ड है, जो मेरे पास मॉडर्न बर्ड्स है ना, वो इन्हीं से इवॉल्व हुई है जी। Okay, has been evolve from from reptiles, कि भैया वो रेप्टाइल से ही आपके पास आजकल की जो मॉडर्न बर्ड्स है ना वो रेप्टाइल से ही इवॉल्व हुई है जी। इसका मतलब इसके पास दोनों कैरेक्टर होंगे क्या? क्या इसके पास रेप्टिलियन कैरेक्टर भी होगा आर्कियोप्टेरिक्स के पास, और उसके पास तुम्हारे पास एवियन कैरेक्टर्स भी होगा, मतलब बर्ड्स का जी, एवियन कैरेक्टर। बिल्कुल घबराना मत, अभी हम लोग क्या करेंगे ना, इन सारे कैरेक्टर को डिस्टिंग्विश करते हैं। ये भी तुम्हारे मैच दी कॉलम में आता है भैया, मैच दी कॉलम में नहीं, लेकिन ये सवाल तुम्हारे पेपर में आता है जरूर से, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ यार, थोड़ा सा ना साइड में ले लो।
इसको साइड में लेने से कुछ नहीं होगा, अपने को एवियन को लेना पड़ेगा साइड में, ठीक है। चलो आओ, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे, सबसे पहले रेप्टाइल कैरेक्टर, इनके पास, इनके पास टीथ प्रेजेंट है। क्या है? टीथ प्रेजेंट है। अब ये सवाल है ना, which of the following correct और इनकरेक्ट में आ सकता है जी। अब रेप्टाइल्स के पास दांत होता है क्या? दांत होता है जी। तो जो आर्कियोप्टेरिक्स है ना, उनके पास दांत था। अच्छा, इनके पास है ना लॉन्ग टेल थे जी, लॉन्ग टेल था like lizard, like lizard, lizard की तरह, छिपकली की तरह टेल था जी, ठीक है। अच्छा, जो उनका काउडल, जो उनका काउडल वर्टिब्रे था ना, वो तुम्हारा अनफ्यूज था, अनफ्यूज्ड काउडल वर्टिब्रे ये। और चौथा आर्कियोप्टेरिक्स में था ना कि किसी प्रकार का न्यूमैटिक बोन नहीं था इसके पास, नो न्यूमैटिक बोन, ठीक है। ये तुम्हारे पास रेप्टाइलियन कैरेक्टर्स है जी। अब इनकी एवियंस कैरेक्टर क्या क्या थी जी, इनकी एवियंस कैरेक्टर क्या क्या थी, मतलब बर्ड्स की कैरेक्टर क्या क्या थी आर्कियोप्टेरिक्स के अंदर। फेदर प्रेजेंट थे, फेदर्स, ठीक है। दूसरा कैरेक्टर था कि इनके पास, इनके पास जो जॉस थे ना वो मॉडिफाई हुए थे बिक के अंदर, jaws were modified into beak, चोंच के अंदर मॉडिफाई हुआ था बिक, और या तो बिल के अंदर वो मॉडिफाई हो गए थे। थर्ड, ये सब पेपर में क्वेश्चन आता है which of the following correct और इनकरेक्ट में। जो फोर लिम्ब थे ना वो तुम्हारे पास मॉडिफाई हो गए थे लिम्स के अंदर, फोर लिम्ब का यहाँ पे मॉडिफिकेशन देखने को मिला था इनटू लिम्स, ओके, ठीक है। आइए जी, अब जो हाइंड लिम्ब थे ना मुन्ना, वो एवियन पैटर्न को फॉलो करते हैं। हाइंड लिम्ब जो थे मुन्ना, hind limb, okay, they were following, they were shows avian pattern, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास कुछ कैरेक्टर्स है जी मुन्ना आर्कियोप्टेरिक्स के जी, जो कि आपको पता होना चाहिए जी, ठीक है। आ जाओ जी, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत जल्दी बताओ जी, यहां तक किसी को डाउट है? इससे तुम्हारे पास पूरा का पूरा ये खत्म हो चुका है जी, क्या कहते हैं, ओके, एविडेंसेस पूरा का पूरा खत्म हो चुका है जी, ठीक है। तुम्हारी एनसीईआरटी में एक जगह लिखा गया है कि एक सिमिलर, अ, ऑब्जर्वेशन जो है ना डार्विन वाला, उसको एक और एक साइंटिस्ट ने दिया था, उनका नाम था अल्फ्रेड वेलेस, उसके बारे में भी हम बात करेंगे आज, ठीक है। एक मिनट रुको यार, चलो, किसी को डाउट नहीं है ना? ओके पक्का, किसी को डाउट, इस तरह डाउट बिल्कुल भी नहीं होगा जी। चलो तो एनसीईआरटी की रीडिंग कर लें क्या एक बारी? ओके, एक बारी एनसीईआरटी की रीडिंग कर लें क्या? ओके, एनसीईआरटी की रीडिंग कर लेते हैं जी। ओके, हाँ, रेप्टाइल्स का थर्ड पॉइंट किधर है? अनफ्यूज्ड काउडल वर्टिब्रे का मतलब होता है कि जो उनका काउडल वर्टिब्रे थे ना, तुम्हारा लास्ट जो तुम्हारा काउडल जो होता है ना, लास्ट वाला जो वर्टिब्रे, वो अनफ्यूज था।
और वो अनफ्यूज तुमको सिर्फ और सिर्फ रेप्टाइल्स में देखने को मिलता है। आर्क्योप्टेरिक्स में जो उनका काउडल वर्टिब्रे था ना वो अभी आपका अनफ्यूज था, ठीक है। तो इसके लिए बोलते हैं कि जो आज की मॉडर्न बर्ड्स है ना वो इवॉल्व की गई है रेप्टाइल से, ठीक है। चलो जी, तो पढ़ ले मुन्ना थियोरी को पढ़ ले। मेरे को ऐसा लगता है ना कि तुमको समझ में आएगा क्या, एनसीईआरटी अभी समझ में तो आएगा नहीं तुमको, ठीक है। हमको है ना मुन्ना इसका डिटेल्ड थोड़ा सा और भी एक वो लेमार्किज्म वाला जब कॉन्सेप्ट खत्म होगा ना तब जाके ये खत्म होगा, क्योंकि ये तब समझ में आएगा, because ये वाला जो पोर्शन है ना आ, क्या कहते हैं इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन वाला, ओके, तभी समझ में आएगा, ठीक है। अभी के लिए फिलहाल अपन इतने ही रखते हैं, जो थियोरेटिकल मैं पढ़ा रहा हूँ पहले उसको पढ़ो, because तुम्हारी एनसीईआरटी में ना कनेक्टिंग लिंक नहीं है, उल्टा सीधा तरीके से लिखा हुआ है और बच्चों को ना बोरिंग लगता है, ठीक है। तो हम लोग उसको स्टोरी लाइन में लेकर आ रहे हैं धीरे धीरे। ये सब मेरा नोट्स एकदम बहुत ही प्रॉपर है, वो तुम उसको यूज कर सकते हो, ओके, ठीक है। चलो जी, हाँ यस, पढ़ ले क्या, ट्राई करते हैं यार, रुको कुछ, लेकिन कनेक्शन नहीं बनेगा यार, because यहाँ पे डायनासोर्स के बारे में सडनली बात कर लिया है जी। चलो पढ़ लेते हैं, let's have the reading, let's have the reading, okay, let's have the reading. चलो कर लेते कर लेते कर लेते हैं जी। Evolution of the life forms theory, इसका एक थियोरी दिया गया था कि भैया इवोल्यूशन कैसे कैसे क्या हुआ है जी। देखो, conventional religious literature tells us about the theory of special creation. देखो पहले की तुम्हारे पास जो थियोरी थी वो स्पेशल क्रिएशन के बारे में बात करी थी, फादर साउरेज ने दी थी कि भैया भगवान ने कितने दिन में धरती बनाया, छह दिन में बना दिया, छठे दिन में आडम और ईवा आए और बच्चे पैदा करके उन्होंने पूरी पॉपुलेशन को बढ़ा दी है, तो ये बात बोला गया जी। चलो, this theory has a three connotation. Connotation का मतलब तीन यहाँ पे बातें जो थी ना वो कहीं ना कहीं तुम्हारे पास खटक रही थी। पहली बात क्या, one that all the living organism species और type that we see today were created as such. मैंने बताया क्या मुन्ना, स्पेशल क्रिएशन की जो पहली बात थी वो ये कहती थी कि भैया किसी प्रकार का इवोल्यूशन नहीं हुआ है, एज it is तुम्हारी स्पीशीज बन गई है जी। ओके, सेकंड बात, two, that the diversity was always the same since the creation and will be the same in the future also. Second connotation क्या थी जी मुन्ना, कि किसी प्रकार की डाइवर्सिटी में बदलाव नहीं आई है जी, किसी प्रकार की डाइवर्सिटी में बदलाव नहीं आई है जी। ओके ठीक है, हम्म, चलो, किसी प्रकार के डाइवर्सिटी में बदलाव नहीं है, आज इट इज तुम्हारे पास लाइफ बन गया है जी। थर्ड कॉनोटेशन क्या थी ना कि लाइफ जो है ना, जो धरती है ना, वो ज्यादा पुरानी नहीं, वो चार हजार साल पुरानी है जी। That the earth is about four thousand year old. ठीक है, अब देखो तुमको याद है मुन्ना, मैंने बताया था कि थियरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन को किसने डिस्प्रूव किया था, इट वॉज डिसअप्रूव्ड बाय, याद करो तुम्हारे नोट्स में मैंने लिखवाया है, डार्विन नाइनटीन्थ सेंचुरी में।
डार्विन अंकल आए और बोले क्या क्या बकैती कर रहे भाई, ऐसा नहीं हो सकता, धरती चार हजार साल पहले बनी ही नहीं होगी। ओके, देखो आगे इन्होंने बात बोला है, देखो तुम्हारी एनसीईआरटी बड़ा घुमा फिरा के बात करती है। All this idea were strongly challenged during the 19th century by whom? By the Darwin, based on the observation made during a sea voyage. Sea voyage का मतलब होता है जी समुद्री पूरा भ्रमण किया इन्होंने। In the sail ship which is called HMS Beagle. HMS Beagle का फुल फॉर्म क्या है जी मुन्ना? हर मैजेस्टी शिप, ठीक है, round the world. Charles Darwin ने क्या कंक्लूड किया? Charles Darwin concluded that existing living forms share the similarities to the varying degree not only among themselves but also the life form that existed millions of year ago. अब इस लाइन का ही मतलब तुम्हारा आगे आता है डार्विनियन वाला कैरेक्टर, जिसको अपन कल शुरू करने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ ये क्या है जी। देखो डार्विन ने क्या बोला ना कि कोई भी जिंदगी एज सच हो ही नहीं सकती है। आज जो हम लोग दिख रहे हैं ना, कहीं ना कहीं हमारे अंदर हमारे एंसेस्टर की कैरेक्टर्स हैं, है ना। उस लाइन को फिर से समझो क्या कि around the world and Charles Darwin ने क्या कंक्लूड किया, he concluded that the existing living form, जो एग्जिस्टिंग लिविंग फॉर्म्स हैं वो कुछ सिमिलैरिटी शो करती हैं क्या, to the varying degree not among themselves but also with the life of that existed millions of year. जो भी ऑर्गेनिज्म जो पहले थे वो अपने एंसेस्टर का कैरेक्टर शो किया करते थे, और जो आज हम लोग हैं हम भी हमारे एंसेस्टर का कहीं ना कहीं कैरेक्टर शो कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम इवॉल्व कर रहे हैं। ओके, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी क्रिएट नहीं हुए हैं जी, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ो जी, many such life forms do not exist any more. Okay, ऐसे तुम्हारे पास लाइफ फॉर्म एग्जिस्ट तुम्हारा बिल्कुल भी नहीं करेगा जी। एनसीईआरटी लाइन हो रहा है क्या? नहीं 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 अजहर तुम लेट आए हो बाबू, हमारा हमने थियोरेटिकल पार्ट पढ़ लिया है पूरा। There had been an extinction of the different life forms in the year gone by just a new forms of the life arose at the different periods of the history of the earth. अब ये कह रहे हैं ना मुन्ना क्या कि जितनी भी तुम्हारे पास लाइफ फॉर्म थी ना, कुछ लाइफ फॉर्म्स आई, कुछ लाइफ फॉर्म्स चले गई, और कुछ लाइफ फॉर्म अभी है नहीं लेकिन वो आने वाले सालों में आएंगी। अलग अलग पीरियड में इस धरती पे अलग अलग लाइफ फॉर्म्स आई। डायनासोर का एक पीरियड था जिसमें उन्होंने पार्टी किया, ठीक है। यह मेरे को ना लग रहा है ना कि पूरा ये रहेगा यार, ब्रेकड रहेगा, मजा नहीं आएगा एनसीईआरटी पढ़ने में। मेरे को ना कल वाली क्लास ले लेने दो, उसके बाद ही मैं एनसीईआरटी पढ़ाऊंगा, because period, epoch और एरा के बारे में पढ़ाना है मुझे, ठीक है बच्चों। यार कल वाला अपन पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद ही एनसीईआरटी की रीडिंग कर लेंगे, चलेगा क्या यार? ओके, नहीं तुमको एनसीईआरटी की लाइन बिल्कुल समझ में नहीं आएगी अभी, ओके बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। हाँ तो एक काम करते हैं बेटा, अपन पहले ना कल वाला वो पूरा पढ़ लेते हैं जी, ठीक है। वो डार अपना क्या कहते हैं डार्विन वाला पूरा कल अपन पढ़ाएंगे, कल वाले के बाद तुमको सब समझ में आ जाएगा जी, ओके। क्योंकि आगे है ना तुम्हारी एनसीईआरटी में आगे बात किया गया इन सब के बारे में, देखोगे अगर तुम आगे देखोगे ना होमोलोगस और एनालोगस के बारे में, एविडेंसेस फॉर Evolution यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। चलो तो वो कल अपन बात कर लेंगे जी, ओके। हाँ चलो जी, पहले पढ़ लेते पहले पढ़ लो उसके बाद अपन पढ़ लेंगे जी, ठीक है। चलो जी, हम्म, तो मुन्ना मेरे प्यारे बालकों, आपको पता है कि आज तुम्हारी अनअकैडमी की अनसेट का एग्जाम है। आज आपके अनसेट की एग्जाम है, आपको पता है कि नहीं? ओके, अनसेट कह रहा हूं मैं, अल्ट्रा कॉम्बैट। आज तुम्हारे कॉम्बैट की एग्जाम है मुन्ना। ओके, दो बजे तो जरूर से आप लोग इस एग्जाम में अपियर होइएगा। ओके, आज दो बजे तुम्हारा पेपर है, और अगर कोई कोड मांगेगा तो अनमोल शर्मा लाइव पुट करवा दीजिएगा। ओके चलो, आज के टॉपिक में किसको डाउट है क्या? यहाँ पे किसको डाउट है क्या? भाई देखो, मेरे को ना जब तक तुमको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा ना, तो भाई मेरे को राहत नहीं मिलेगा। मैं उसमें का टीचर नहीं हूँ कि मैं पढ़ा के निकलने वाला, जब नहीं समझ आएगा बीस बार रिपीट करूंगा मैं, ठीक है। अडेप्टिव रेडिएशन हो गया तुम्हारा, उसके एग्जाम्पल्स अपन ने दो पढ़ लिए, डार्विन फिंचेस पढ़ लिया और मार्सुपियल मैमल्स पढ़ लिए, और कन्वर्जेंट इवोल्यूशन अपन ने पढ़ लिया, इसमें अपन ने मार्सुपियल मैमल्स और प्लासेंटल मैमल्स के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। चलो, और बाद में आप लोगों ने क्या किया जी मुन्ना, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस देखा मुन्ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं जी मुन्ना, फॉसल्स की स्टडी करते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स के अंदर जो भी फॉसल्स फंसे हुए हैं जी, उनकी कार्बन डेटिंग हम लोग करते हैं, और कार्बन डेटिंग से हम लोग उसका उम्र पता करते हैं जी। इससे जो मिसिंग लिंक्स है उसके बीच में हमको कुछ प्रूफ मिलता है जी। तो आर्क्योप्टेरिक्स हमारा मिसिंग लिंक है, उनके बीच में सारे कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं जी। ओके ठीक है। अभी मेरे प्यारे बालकों प्लीज, मैं साची मैंने रिवीजन करवा दिया, मेडिकोआयुष मैंने रिवीजन करवा दिया है स्टार्टिंग में आते आते। अभी इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी। हाथ जोड़ के बेनती है बच्चों यार, डेढ़ सौ लोग देख रहे हो, लाइक नहीं कर रहे हो यार, क्या मतलब? पैसा लगेगा मुझे, मुझे पैसा देना पड़ेगा लाइक के लिए? फटाफट लाइक मारो तेजी से एकदम, ठीक है। चलो जी, और प्लीज एक कमेंट कर दिया करो यार, तुम्हारे कमेंट के लिए ना मैं एकदम उत्साहित रहता हूँ, तो मेरे को मोटिवेशन मिलता है कि मैं और अच्छे से पढ़ाऊँ, ठीक है। चलो, कल की क्लास लंबी होने वाली है, कल बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है, ठीक है। मिलते हैं कल वाली क्लास में, अभी के लिए बस guys, thank you, thank you, जय हिंद, बाय, सी यू, बाय।